नमस्कार, Samachar India में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ इरम त्यागी। गुजरात के पूर्व कांग्रेस नेता हार्दिक पटेल ने भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने को लेकर दे दिया बड़ा बयान। क्या अब हार्दिक पटेल भाजपा में शामिल होकर सत्ता में आना चाहते हैं? सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पता चला है कि हार्दिक पटेल ने बताया कि वो 2 जून को भाजपा में शामिल होंगे। जी हां, आपने सही सुना, हार्दिक पटेल 2 जून को भाजपा में शामिल होने जा रहे हैं। पटेल ने 18 मई को कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया था। राज्य में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले उनका एक कदम कांग्रेस के लिए बड़ा झटका साबित हो सकता है। इसी के चलते आगे बात करें तो कांग्रेस से इस्तीफा देते वक्त हार्दिक पटेल पार्टी में आलाकमान पर जमकर बरसे थे। उन्होंने सोनिया गांधी को पत्र लिखकर अपना इस्तीफा सौंपा था। इस पत्र में उन्होंने पार्टी को लेकर कई कड़वी बातें कही थी। पटेल 2019 में कांग्रेस में शामिल हुए थे। उन्हें 11 जुलाई 2020 को गुजरात प्रदेश कांग्रेस कमेटी का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। हालांकि 2022 आते आते उनका पार्टी से मोहभंग हो गया और उन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। तो इसी के चलते आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष दिलाएंगे हार्दिक पटेल को भाजपा में सदस्यता। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता याग्नेश दवे ने बताया कि हार्दिक पटेल 2 जून को पार्टी की सदस्यता लेंगे। वह गुजरात भाजपा अध्यक्ष सी आर पाटिल की मौजूदगी में भाजपा में शामिल होंगे। दरअसल पिछले कई दिनों से कयास लगाए जा रहे थे हार्दिक पटेल भाजपा में शामिल हो सकते हैं। आपको बता दें कि हार्दिक पटेल ने त्यागपत्र देते हुए कांग्रेस पर जमकर साधा था निशाना। अपने त्यागपत्र में हार्दिक पटेल ने कहा था कि कांग्रेस पार्टी सिर्फ विरोध की राजनीति तक सीमित रह गई है, जबकि देश के लोगों को विरोध नहीं बल्कि ऐसा विकल्प चाहिए जो उनके भविष्य के बारे में सोचता हो और हमारे देश को आगे ले जाने की क्षमता रखता हो। उन्होंने अपने त्याग पत्र में आगे लिखा था कि अयोध्या में राम मंदिर हो, सी ए एन आर सी का मुद्दा हो, जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाना हो या जीएसटी लागू करने जैसे फैसले हो, देश लंबे समय से इनका समाधान चाहता था, लेकिन कांग्रेस इसमें केवल बाधा बनने का काम कर रही है। कांग्रेस का रुख केवल केंद्र का विरोध करने तक ही सीमित रहा है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे Samachar India. नमस्कार।